Hello everyone, English में आज हम एक न्यू टॉपिक के साथ आए हैं जो है नरेशन। इसमें मैं आपको नरेशन के साथ साथ जितने भी वोकैबुलरी के क्वेश्चन है वो भी साथ में करवा दूंगी ताकि उसकी वोकैब की तैयारी भी आपकी साथ साथ में चलती रहे। चलिए तो नरेशन का फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, he says to Ashok I have given you some books. अब यहाँ पर क्या है, आपको आपको चेंज करना है, आपने इसको जो डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट में चेंज करना है। तो यहाँ पर क्या है, he says to Ashok I have given you some books. First option है he tells Ashok that he had given him some books. Second is he tells Ashok that he has given you some books. Third is he tells Ashok that he has given, he has been given him some books. And fourth one is he tells Ashok that he has given him some books. अब यहाँ पर सबसे पहले तो आ जाता है कि वहां पर हमारा क्या है, सेज टू है एंड उसके बाद क्या है, I have given. तो आपने देखना है टेंस कौन सा है, और आपको अगर अच्छी तरह से पढ़ा है आपने तो आपको पता है नरेशन में कौन सा टेंस जो है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है और कौन सा टेंस किस में चेंज होगा। और नरेशन चैप्टर जो है वो बहुत ही ज़्यादा, अगर आपको टेंस क्लियर है तो ईजी हो जाता है आपको ये सॉल्व करना। तो अभी यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमारा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस लगाया गया है, है ना। यहाँ पे हैव है, हैज हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म हमारी कहाँ आती है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में आती है। तो यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट किस में चेंज होता है हमारा, तो ऑप्शन आपको नीचे दिए गए हैं। कौन कौन से ऑप्शन है, एक में हमारा किया है ही हैड गिवन और एक है he has given, he has been given या ही हैज गिवन। यहीं से ही आपका डायरेक्टली क्वेश्चन हो जाएगा। अब आप देखिए कहाँ पे आ जाए तो हमारा Ashok tells, sorry he tells Ashok that he has given him some books. तो हमारा कौन सा करेक्ट होगा, I have, आई किसमें चेंज होगा हमारा, आई हमारा फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन किसको देख के चेंज होता है हमारा, इसके सब्जेक्ट को देख के चेंज होता है। तो ही हैज गिवन, आगे क्या है, यू जो है सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन किसको देख के होता है, हमने पढ़ा हुआ है ना ये one two three S O N. तो यहाँ पे फर्स्ट पर्सन हो तो किसको देख के चेंज होता है, सब्जेक्ट को। सेकंड पर्सन हो तो किसको देख के होता है, ऑब्जेक्ट को। और थर्ड पर्सन हो तो there will be no change. तो यहाँ पर क्या है हमारा सेकंड पर्सन है, किसको देख के चेंज होगा यहाँ पे, ऑब्जेक्ट को। तो ऑब्जेक्ट में क्या है, अशोक, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, हिम आ जाएगा। तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट होगा कि he tells Ashok that he has given him some books. चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number two, you said to Mohan I shall give you the pen. यह क्या है, you said to Mohan I shall give you the pen. Options में है you told Mohan that you should give, you should give your pen, नेक्स्ट है you told Mohan that you should give him the pen. Third is you told Mohan that you should give him the pen. आगे fourth one, you told Mohan if you shall give him the pen. अब यहाँ पर जो है हमने देखना है कि कौन सा है एक तो टेंस, वहां पर लिखा है I shall give you the pen, simple है फ्यूचर। और यहाँ पर क्या आना चाहिए हमारा कि यहाँ पर इफ वाला जो हमारा फोर्थ ऑप्शन है वो तो होगा ही नहीं। वो हमारा कब आता है, जब हमारा इंटेरोगेटिव हो, तो ये हमारा जो फोर्थ है बिल्कुल ही क्या है, गलत होगा यहाँ पे। अब ये थ्री ऑप्शंस, तो हमारा क्या होना चाहिए, I shall give you the pen लिखा हुआ है। अब आई किसको देख के चेंज होगा, वही पिछला वाला रूल वन टू थ्री और एस ओ एन वाला, तो वन किसको, जो फर्स्ट पर्सन है वो किसको देख के चेंज होगा, यू को। फर्स्ट वाला यू हो गया, तो यू आगे क्या आना चाहिए, शेल आना चाहिए, शुड आना चाहिए यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या आएगा, इसका शेल का क्या बन जाता है हमारा, शुड बन जाता है। आगे क्या है, गिव, you आ गया यहाँ पे, यू किसको देख के चेंज होगा, यू देख के चेंज होगा मोहन को, तो मोहन के लिए क्या आएगा, हिम आएगा, ना कि यू आएगा। तो हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है वो भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर शेल है, शेल का हमारा शुड बन जाता है, ये भी गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा हमारा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या किया हम लोग ने, आई का क्या बन गया यहाँ पे, यू बन गया, और हमारा शेल का क्या बन जाता है, शुड बन जाता है, और हमारा यू का क्या बन जाएगा, इसको देख के हिम बन जाएगा। इसीलिए हमारा ये जो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्ड में क्या लिखा है, Rohit said to his father I have remembered my lesson. Option देख लेते हैं क्या है इसके। First option is Rohit told his father if he had remembered his lesson. Second is Rohit told his father that he had remembered his lesson. Fourth one है Rohit told his father that he has been remembered his lesson, या फिर B, D option is none of these. अब यहाँ पर क्या है, एक ऑप्शन तो सीधे ही खत्म हो जाएगा, क्या है जो इफ वाला है, क्योंकि ये हमारा क्वेश्चन नहीं पूछा गया, उसने सिंपल बोला है कि मैंने अपना लेसन जो है वो याद कर लिया हुआ है। तो यहाँ पर देखते हैं कि Rohit said to his father that, या सेड टू की जगह क्या आ जाएगा हमारा, टोल्ड आ जाएगा। तो यहाँ पर ये भी ठीक है, टोल्ड हिज फादर दैट, ठीक है, अभी तक तो ये दोनों सही चल रहे हैं। उसके बाद दैट आ गया, उसके बाद क्या आएगा, I have remembered my lesson. तो I have, आई किसको देख के चेंज है, रोहित को, तो हमारा क्या आ जाएगा, ही आ जाएगा, दोनों में सही है। अब यहाँ पे हैव है, हैव किस में चेंज होगा हमारा, हमारा पास्ट में जाएगा, तो पास्ट में क्या आ जाएगा, हैड आ जाएगा, हैज बीन नहीं आएगा। तो यहाँ पे करेक्ट क्या हो जाएगा, करेक्ट हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, that he had remembered his lesson. तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
Next is the police said to the thief you have stolen the bike. क्या बोला गया है यहाँ पे? The police said to the thief you have stolen the bicycle. तो यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं, the police asked the thief if he has stolen the bike, the police told the thief that he have stolen the bike, the police told the thief if he have stolen the bike, या the police told the thief that he had stolen the bike. अब यहाँ पे सबसे पहले चेक करिए क्या ये क्वेश्चन पूछा गया है, नहीं तो ये जो इफ वाले हैं वो सीधे गलत हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इफ दिया हुआ था तो इफ वाले तो गलत हैं बिल्कुल ही यहाँ पे। अब बचे कौन से दो, the police told the thief, पहले यहाँ तक करते हैं, द पुलिस सेड टू का क्या बन जाएगा, टोल्ड, तो the police told the thief that, यहाँ पर भी क्या है, the police told the thief that. अभी तक ये दोनों करेक्ट हैं। अगला क्या है, you have stolen the bike, have stolen कौन सा टेंस होगा, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होगा। किस में चेंज होना चाहिए, पास्ट परफेक्ट में चेंज होना चाहिए, तो ही हैव आ गया तो ये हमारा गलत हो जाएगा। हमारा करेक्ट कौन सा होगा, he had stolen the bike, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा हमारा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Fifth one is they said to me you are doing wrong. Options देख लेते हैं क्या है इसके। They asked me if I was doing wrong, they said to me that I was doing wrong, they told me that I was doing wrong, they told me that you were doing wrong. ठीक है, अब फिर से पहले चेक करेंगे क्या क्वेश्चन पूछा गया है, नहीं तो ये जो इफ वाला है ये हमारा गलत हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद क्या है, दे सेड टू मी, अब सेड टू की जगह क्या आना चाहिए, टोल्ड आना चाहिए, तो यहाँ पर क्या है, सेड टू है, ये भी गलत हो जाएगा। उसके बाद they told me that, they told me that, they told me that, आगे क्या है, यू। अब यू किसको देख के चेंज होगा, यू है हमारा सेकंड पर्सन। ये चीज याद रखोगे तो ठीक रहेगा, जल्दी इजीली हो जाएंगे। सेकंड पर्सन किसको देख के चेंज होता है, हमारे ऑब्जेक्ट को देख के चेंज होता है। ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, मी। मी का हमारा सब्जेक्टिव केस क्या बनेगा, आई बनेगा, ना कि यू बनेगा, इसलिए हमारा डी ऑप्शन भी गलत हुआ। करेक्ट कौन सा हुआ हमारा, C option will be correct. चलिए अगला देख लेते हैं। अगला है I said to him do you respect your elders. Options है इसके, I asked him if he respected his elders, I told him that he respected his elders, I told him that you respected your elders, या I asked him that he respected his elders. अब यहाँ पर क्या है हमारा क्वेश्चन पूछा गया है, राइट। अब क्वेश्चन पूछा जाता है तो वहां पर क्या आता है, वहां पर सेड टू की जगह क्या आ जाएगा, आस्क्ड आ जाएगा।
ठीक है, और क्या चेंजेस आएंगे आइडेंटिफाई करने के लिए, जो हमने इतनी देर से बोल रहे हैं, इफ या फिर हमारा जो वेदर वर्ड है वो लग जाता है यहाँ पे। ये सबसे पहले हमारे कहते हैं, अगर हमारा क्या है, अगर हमारा इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस हैं तो उसमें क्या लग जाता है हमारा, उसमें हमारा एक तो सेड टू की जगह लग जाएगा हमारा आस्क्ड, और इफ और वेदर हो जाएगा हमारा यहाँ पे। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या है, I asked him if he respected his elders, I told him, अब टोल्ड वाला गलत हो जाएगा यहाँ पे क्योंकि मैंने बोला आस्क्ड आना चाहिए और इफ आना चाहिए, तो जो बी एंड सी ऑप्शन है वो दोनों ही गलत हो जाएंगे। ठीक है, अब हमने देखना है कि हमारा क्या है, आस्क्ड आया है हमारा ए ऑप्शन में भी एंड डी ऑप्शन में भी। अब देखिए यहाँ पे कि हमारा क्या है, यहाँ I asked him that he, अब यहाँ पर क्या आना चाहिए, मैंने बोलता इफ या फिर वेदर आता है, तो यहाँ पे कहीं पर भी इफ और वेदर नहीं आया, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। I asked him if he respected his elders, तो ए ऑप्शन इज करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, I said to my friend please show me your new house. तो अभी देखते हैं ऑप्शन इसके क्या है, I advised my friend to show me his new house. Next है I requested my friend that to show me his new house. Third one is I requested my friend to show me his new house या नन ऑफ these. अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपकी हेल्प के लिए दिया गया है प्लीज। ठीक है, अब प्लीज हम कब बोलते हैं, जब हम किसी से रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं। यहाँ पर क्या वर्ड दिया है, एडवाइस दिया है, जो कि गलत है। यहाँ पे एडवाइस नहीं दी जा रही, यहाँ पे रिक्वेस्ट करी जा रही है, और रिक्वेस्टेड बी में भी दिया है एंड सी में भी दिया है। तो I requested, I requested my friend, यहां तक हो गया। ठीक है, अब यहां पर क्या है, आई रिक्वेस्टेड माय फ्रेंड, क्या चीज करने के लिए, please show me your house लिखा हुआ है वहां पर, है ना, please show me your house लिखा है। तो यहाँ पे क्या, I requested my friend to show me your आ गया। योर कैसा पर्सन है, सेकंड है, सेकंड किसको देख के चेंज होता है, ऑब्जेक्ट को देख के, तो वहां पर क्या आ जाएगा, हिज आएगा। और यहाँ पर क्या है, to show me his new house, तो यहाँ पे क्या है, to show me his new house, तो यहाँ पर क्या आएगा, I requested my friend to show me his new house. ये चीज क्लियर हो गई। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में आएगा, they said to me may God bless you. अब यहाँ पर क्या दे रहे हैं हम लोग, ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। तो अब यहाँ पे ऑप्शंस देख लेते हैं। They prayed to God, They prayed that God might help him, they advised that God might help me, they requested that God might help me या नन ऑफ these. अब यहाँ पर क्या मैंने बोला था, यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, प्रे। अब मे गॉड हेल्प यू, क्या किया उन्होंने, प्रे किया भगवान से, ब्लेस किया भगवान जी को कि इसको ब्लेसिंग्स दो कि may God help you, pray किया यहाँ पे। तो अब यहाँ पर देखो रिक्वेस्ट की भगवान जी से या फिर एडवाइस दी, तो क्या किया उन्होंने, प्रे किया है, तो डायरेक्टली यहाँ पे आ जाएगा they prayed that God might help me. तो यहाँ पे मे गॉड हेल्प यू का मतलब क्या है, प्रे किया है उन्होंने, तो यहाँ पे डायरेक्टली हमारा प्रे आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है he said I will return tomorrow. Options हैं हमारे he said that, he said that he will return tomorrow. अगला है हमारा he said that he would return tomorrow. Next is he said that he would return the next day. और फोर्थ है हमारा he said that he would return the next day. ठीक है, अब हम देख लेते हैं इसमें कि यहाँ पर कौन सा आएगा। यहाँ पर है हमारा he said that, अब क्योंकि यहाँ पे सेड टू नहीं है तो सेड आ जाएगा, he said that. अब आई का क्या बन गया यहाँ पे, हमारा क्या बन जाएगा, इसको ही बन जाएगा, तो ये हमारा लास्ट वाला जो है वो गलत है। आगे विल का क्या बन जाएगा, वुड बन जाएगा, तो फर्स्ट वाले में विल है, ये गया। फिर उसके बाद रिटर्न टुमारो, टुमारो का हमें पता है जितने भी टाइम रिलेटेड होते हैं वो चेंज हो जाते हैं द नेक्स्ट डे में। टुमारो का हमारा क्या बन जाता है, टुमारो का हमारा बन जाता है द नेक्स्ट डे, ये हमारा द नेक्स्ट डे बन जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, हमारा ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। टेंथ में आएगा यहाँ पे he said alas I am ruined, कि मैं बर्बाद हो गया हूँ। अब यहाँ पर क्या है, he exclaimed with surprise that he was ruined, he exclaimed with sorrow that he was ruined, he exclaimed with joy that he was ruined, या नन ऑफ these. अब हम बोले कि हम बर्बाद हो गए तो हम लोग कैसे बोलेंगे, खुशी से बोलेंगे, चौंक कर बोलेंगे? नहीं। तो यहाँ पे क्या आएगा, सरप्राइज भी गलत आएगा और हमारा जॉय भी गलत आएगा। तो कैसे, दुख से बोलते हैं हम लोग, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है he said to them let us go. Options क्या है इसके, he propose to them that they should go, he propose to them if they should go, he propose to them we should go, या नन ऑफ these. अब ये पहले देखिए कि किस तरह का सेंटेंस है, तो ये हमारा सेंटेंस है इंपेरेटिव सेंटेंस।
कैसा सेंटेंस है, तो ये हमारा इंपेरेटिव सेंटेंस है। और इंपेरेटिव सेंटेंस जब भी आएगा तो हम लोग क्या लगाते हैं, या तो हमारा वहां पे ऑप्शन में आता है सजेस्टेड या फिर आता है हमारा वहां पे प्रपोज्ड। ठीक है, दो चीजें आती है, या तो आएगा हमारा सजेस्टेड या तो आएगा प्रपोज्ड। अब यहाँ पर क्या आ रहा है, प्रपोज्ड आ रहा है, तो तीनों में ही क्या है, प्रपोज्ड लिखा है, तो जो कि करेक्ट है। आगे देख लेते हैं यहाँ पे क्या है, ही प्रपोज्ड टू। अब यहाँ पर क्या है हमारा फिक्स्ड प्रपोजिशन लगी, दैट नहीं आएगा, प्रपोज टू, सजेस्टेड टू, ये फिक्स्ड प्रपोजिशन है, इनके साथ टू ही लगता है। वहां पे देख लिए किसी में भी दैट नहीं लगा, अगर यहाँ पर किसी में दैट लगा होता तो वो डायरेक्टली गलत हो जाता, क्योंकि ये फिक्स्ड प्रपोजिशन है, इसके साथ टू आता ही आता है। आगे है let us go, he propose to them that, क्या आना चाहिए यहाँ पे, let us go. अब वहां पर क्या बोल रहा है उनको, सजेशन दे रहा है कि दैट दे शुड गो. तो यहाँ पे हम लोग सजेस्ट कर रहे होते हैं, प्रपोज कर रहे होते हैं किसी चीज को कि ऐसा कर लेना चाहिए। तो यहाँ पे क्या है, दैट दे शुड गो, ये हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, they said let us play cricket. Same आ गया पिछले वाला ही है, हम इंपेरेटिव सेंटेंस तो क्या बताया था मैंने यहाँ पे, सजेस्टेड आता है या प्रपोज्ड आता है, यही बताया था आपको कि क्या आता है हमारा। जितने भी हमारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस होते हैं डायरेक्टली करने का तरीका क्या है, सजेस्टेड आएगा या प्रपोज्ड आएगा। देखिए इसमें ये रिक्वेस्टेड है, गलत हो गया, ये विश्ड है, ये भी गलत हो गया, तो क्या करेक्ट आएगा हमारा, they suggested that they should play the cricket. तो हमारा बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन में क्या है हमारा, Kiran asked me did you see the cricket match on the television last night. अब वहां पर क्या है, फिर से हमारा क्या आया, क्वेश्चन पूछा गया है। अब क्वेश्चन पूछा गया है तो हमारा क्या आता है, क्वेश्चन में हमें पता है इफ या वेदर आता है। अब यहाँ पर पहले तो फाइंड आउट करें किसमें इफ या वेदर नहीं आया है। तो हमारा देखो इसमें जो है ऑप्शन नंबर सी में ना ही इफ है ना ही वेदर है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। अब क्या है, यहाँ पर भी वेदर दिया है, यहाँ पर भी वेदर दिया है, यहाँ वेदर दिया हुआ है। ठीक है, तीन ऑप्शन बच गए। अब हमने देखना है बाकी रूल्स। अब यहाँ पर क्या है, देखें अगर हम लोग तो यहाँ पे हमें टेंस क्या है, डिड यू सी. अब डिड यू सी हमारा डिड कहाँ लगता है, प्रेजेंट इंडेफिनेट में, और हमारा क्या आना चाहिए वहां पे, पास्ट आना चाहिए। अब हमारा पास्ट क्या है, सौ तो नहीं आएगा, हमारा जो ए ऑप्शन है वो भी हमारा गलत हो जाएगा। तो कौन सा करेक्ट होना है हमारा, she asked me whether I had seen the cricket match on the television last night, या फिर यहाँ पर आएगा I had seen the cricket match on the television on the earlier night. अब हमारा फिर से क्या आ गया, हमारा टाइम रिलेटेड वर्ड आ गया। लास्ट नाइट को हम क्या लिखते हैं, लास्ट नाइट को लिखते हैं हम यहाँ पे अर्लियर नाइट। तो कौन से में हमारा अर्लियर नाइट लिखा हुआ है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर बी में जो है वो बिल्कुल सही होगा। यहाँ पर हमारा क्या लिखा था, लास्ट नाइट लिखा था, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है वो इनकरेक्ट होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन में क्या है, David said to Ravi Shruti will leave for her native place tomorrow. तो क्या है, सिंपल लिखा है कि वो क्या है, अपनी नेटिव प्लेस के लिए कल जो है वो जाएगी। ठीक है, तो अब हमारा क्या है, सिंपल फ्यूचर टेंस है। तो किससे चेंज करेंगे हम इसको, तो पहले तो हमारा सेड टू की जगह क्या आ जाएगा, टोल्ड आ जाएगा। तो David told to Ravi that Shruti, अब विल की जगह क्या आ जाएगा हमारा, वुड आ जाएगा। तो हमारा पहला ऑप्शन क्या है, डिडक्ट हो गया, वहां पे विल ही था। अब यहां पर क्या है, will use ही नहीं किया, विल का वुड बनाया ही नहीं है। सेकंड ऑप्शन भी हमारा क्या है, डिडक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या है, that Shruti would, अब यहाँ पे भी श्रुति वुड। अब यहाँ क्या लिखना है हम लोग ने, अब वहां पे Shruti would be leaving for her native place tomorrow या Shruti would leave for her native place tomorrow. तो यहाँ पर करेक्ट कौन सा होगा हमारा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा बिल्कुल भी। हमारा सी जो है वो बिल्कुल गलत होगा कि वुड भी नहीं, वुड बी लीविंग नहीं आएगा, वुड लीव आएगा, एज इट इज ही रहेगा। चलिए अगला है fifteenth question, he said to her what a cold day. तो ऑप्शंस में है he told her that it was a cold day, he exclaimed that it was a cold day, he exclaimed sorrowfully that it was a cold day, या he exclaimed that it was a very cold day. अब यहाँ पर क्या है, he told that it was a cold day, ये नहीं आएगा यहाँ पे। जब भी हमारे एक्सक्लेमेशन वाला लगा हुआ है पीछे तो वहां पर हमेशा एक्सक्लेम्ड से बताया जाता है। अब ये वाला आ गया, उसके बाद क्या है, क्या हम दुख से मना बोलते हैं कि आज ठंडा दिन है, तो यहाँ पे सॉरोफुली भी नहीं आएगा। अब हमारे पास दो हैं, he exclaimed that it was a cold day और आएगा he exclaimed that it was a very cold day. जब भी एक्सक्लेमेशन वाला होता है हमारा तो उसमें क्या आता है, वहां पर हमारा वेरी वर्ड लग जाता है, इसीलिए यहाँ पर क्या आएगा, जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट होगा और बी वाला हमारा क्या होगा, निग्लेक्ट कर दिया जाएगा। तो हमारा डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, हमारा अब आएंगे हमारे सिनोनिम्स आएंगे। ठीक है, मैंने आपको पहले बताया था कि मैं साथ में ही आपका वोकेबलरी का भी करवा दूंगी। तो यहाँ पे क्या है, हमारा सिनोनिम शुरू होते हैं। सिनोनिम्स में पहला वर्ड है हमारा वेंट।
तो हमारा वेंट का जो है वो क्या होगा, सूटेबल वर्ड, सेम वर्ड क्या होगा, ओपनिंग है, स्टॉज है, एंड है या नन ऑफ दीज। तो वेंट का मतलब क्या होता है, छोटी सी प्लेस जहां से निकलने के लिए हो, ठीक है। तो निकलने की छोटी सी प्लेस को क्या हम बोलते हैं, वेंट बोलते हैं। तो यहाँ पर हमारा है कोई सेम वर्ड, तो हमारा क्या है ऑप्शन नंबर ए जो ओपनिंग है वो क्या है, सिमिलर इज टू वेंट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ब्रीफ। अब वहां पे क्वेश्चन में बोले थे ना कि ब्रीफली एक्सप्लेन करना है, तो मीन्स छोटे में एक्सप्लेन करना है, उतने में ही एक्सप्लेन करना है आपको। तो यहाँ पे देखिए हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट बोला हुआ है, तो आप इस चीज का भी ध्यान रखना है। तो वहां पे हमें क्या बोला है, ऑप्शन में दिया गया है लिमिटेड, स्मॉल, लिटल या शॉर्ट। अब क्वेश्चन को अगर बोला है कि ब्रीफली एक्सप्लेन करना है, दैट मीन्स इन शॉर्ट आपने जो है वो करना है। तो यहाँ पे इसमें कंफ्यूज मत हो जाए, limited, small, little and short सभी इक्वल एक जैसे लगते हैं, बट आपने कौन सा देखना है जो मोस्ट अप्रोप्रिएटेड हो, तो वो कौन सा है हमारा शॉर्ट जो है, ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है अलर्ट। अब अलर्ट का सिनोनिम क्या होगा हमारा, एनर्जेटिक होगा, वॉचफुल होगा, ऑब्जर्वेंट होगा या इंटेलिजेंट होगा। अलर्ट का मतलब क्या होता है, जो मतलब क्या है, कोई भी चीज़ है तो उसको पता हो, वो ध्यान दे उस चीज़ के ऊपर। तो जो ध्यान देने वाला होता है उसको क्या हम बोलते हैं, उसको बोलते हैं वॉचफुल। जो हर तरफ देख रहा होता है, अलर्ट होता है, देख रहा है हर जगह, तो उसको हम बोलते हैं वॉचफुल। एनर्जेटिक नहीं होगा, ऑब्जर्वेंट नहीं होगा और इंटेलिजेंट भी नहीं होगा इसका। नेक्स्ट है हमारा वर्ड स्ट्रिंजेंट। इसका क्या होगा, ड्राई, स्ट्रेन्ड, रिगरस या श्रिल। तो स्ट्रिंजेंट का क्या होता है हमारा मतलब, मतलब जो बहुत ही ज़्यादा ठोस, बहुत ही ज़्यादा मतलब फ्लेक्सिबल नहीं होता जो हमारा। तो वहाँ पे क्या है, ड्राई, स्ट्रेन्ड, रिगरस या श्रिल। श्रिल नहीं होगा, अब ड्राई भी नहीं होगा। जो रिगरस वर्ड है ना वो बिल्कुल इसके जैसा है, स्ट्रिंजेंट जैसा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा कॉन्सिक्वेंसेस। बोलते हैं ना अगर तुम गलत करोगे तो कॉन्सिक्वेंसेस भी तुमको ही भुगतने पड़ेंगे, तो वही चीज़ आ जाती है कि कॉन्सिक्वेंसेस का हमारा क्या होगा, रिजल्ट होगा, कंक्लूजन होगा, डिफिकल्टीज होगा या एप्लीकेशन होगा। तो कोई चीज़ गलत करेंगे उसके कॉन्सिक्वेंसेस, दैट मीन्स उसका जो रिजल्ट है वो भी तुमको ही मिलेगा। तो इसीलिए क्या बोलते हैं कि कॉन्सिक्वेंसेस का क्या होगा, result will be the correct answer, ना ही कंक्लूजन होगा, डिफिकल्टीज भी नहीं होगा और एप्लीकेशन भी नहीं है। तो क्या मिलेगा, most appropriate word is result. चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाएगा ऑपोजिट वर्ड, जिसको हम एंटोनिम्स भी बोलते हैं। तो उसमें हमारा वर्ड आया एनॉर्मस, मतलब बहुत ही ज्यादा बड़ा।
और ऑप्शंस में क्या दिया है? Soft, average, tiny and weak. तो जो बहुत ज़्यादा बड़ा है, जो जायंट है, उसका ऑपोजिट क्या होगा? इनॉर्मस मीन्स बहुत बड़ा, तो ऑपोजिट क्या होना चाहिए? छोटा होना चाहिए। और छोटा वर्ड को कौन बता रहा है यहाँ पे? तो जो टाइनी है वो बता रहा है, वीक नहीं है, एवरेज भी नहीं है, सॉफ्ट भी नहीं है। इनॉर्मस मीन्स बड़ा एंड टाइनी मीन्स छोटा। अगला है 22, एक्सपैंड। एक्सपैंड का मतलब भी क्या होता है? बड़ा होना, लार्ज होना। तो इसका क्या आएगा? कन्वर्ट, कंडेंस, कंजेस्ट या कंक्लूड। एक्सपैंड मीन्स फैलना, और फैलने का ऑपोजिट क्या होता है? तो देखना है कि क्या होगा हमारा, कंडेंस होता है। फैलना मीन्स आउटर वे वाली तरफ ये होता है फैलना, और कंडेंस का क्या होता है? अंदर वाली साइड को जब कोई चीज आती है तो उसको हम लोग कंडेंस्ड फॉर्म बोलते हैं। Expanded form and condensed form. तो यहाँ पर क्या आएगा इसका? कंडेंस आएगा। क्वेश्चन नंबर 23, स्टार्टल्ड। क्या है हमारा? स्टार्टल्ड। और उसका ऑप्शन क्या दिए गए? Amused, relax, endless and astonished. तो स्टार्टल्ड का मतलब क्या होता है? जो बहुत ही अशांत हो, और उसका ऑपोजिट क्या होगा यहाँ पे? शांत होगा। तो यहाँ पर क्या दिया गया ऐसा वर्ड जो शांत को बता रहा है? एम्यूज्ड दिया है, रिलैक्स्ड दिया है, एंडलेस दिया है या एस्टॉनिश्ड दिया है। तो कौन सा करेक्ट होगा हमारा? जो रिलैक्स्ड वर्ड है वो बताता है कि शांत। ठीक है, अगला है हमारा ट्वेंटी फोर्थ, इसका है विक्टोरियस। तो विक्टोरियस का पता है आपको क्या होता है? विजय। तो उसका ऑपोजिट क्या होगा? डिफीटेड होगा, एनेक्स्ड होगा, डिस्ट्रॉयड होगा या वैंक्विश्ड होगा। तो कौन सा होना चाहिए? इजी है, विक्टोरियस का मतलब होता है जीतना और उसका ऑपोजिट क्या होगा? डिफीटेड। तो यहाँ पर क्या आएगा इसका आंसर? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा, ऑपोजिट में डिफीटेड। नेक्स्ट is mortal. अब मॉर्टल का तो सामने नजर आ रहा है, एक है जो कभी मर नहीं सकता और एक है जो मर सकता है। तो यहाँ पर क्या आएगा? मॉर्टल का क्या आएगा? इमॉर्टल आएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट is हमारा इडियम एंड फ्रेजेस जो होते हैं उससे आया है क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है हमारा, जो फ्रेज है वो दिया गया है एट द इलेवेंथ आवर। तो इसका क्या होगा correct? Too late, too early, immediate या एट द लास्ट मोमेंट। तो कोई भी चीज हम इलेवेंथ आवर पे करते हैं, दैट मीन्स हम लोग लास्ट मोमेंट पे करते हैं, आखिरी समय में जब करें तो उसको बोलते हैं किसी काम को, तो वो होता है हमारा एट द लास्ट मोमेंट, मतलब एट द इलेवेंथ आवर।
अगला है हमारा phrase birds of the same feather का मतलब क्या हुआ? Persons of same face, persons of same colour, birds with same type of feathers या पर्सन ऑफ सेम कैरेक्टर्स। अब बर्ड्स ऑफ सेम फेदर, जैसे हमारे क्लास में आपने देखा होगा कि क्या होता है, एक टाइप के मेंटेलिटी के, एक टाइप के सोच के लोग जो हैं वो इकट्ठे रहते हैं, तो उसको बोलते हैं birds of same feather, means एक जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स वाले लोग। तो ना ही यहाँ पे ये तो होगा ही नहीं बर्ड्स विद सेम फेदर, ना ही कलर ना ही फेस। यहाँ पर क्या होगा, जो जिनकी मेंटेलिटी, जिनका कैरेक्टर जो है वो काफ़ी हद तक मिलता है, तो उसको हम पर्सन ऑफ सेम कैरेक्टर बोलते हैं, बर्ड्स ऑफ सेम फेदर बोलते हैं। चलिए अगला देखते हैं। अगला है बोन ऑफ कंटेंशन। क्या होना चाहिए? ऑप्शंस में दिया गया है a subject of peace, a subject of trade, a subject of dispute या subject of export. Bone of contention Hindi में हम बोलें तो क्या होता है, इसकी लड़ाई की जड़। तो ना ही ये पीस होगा, ना ही ट्रेड होगा, ना ही एक्सपोर्ट होगा। लड़ाई की जड़ को क्या बोलते हैं हम लोग? Bone of contention, a subject of dispute बोलते हैं। बोन ऑफ कंटेंशन मतलब जैसे पीओके है तो वो क्या है, पाकिस्तान और इंडिया के लिए क्या है, बोन ऑफ कंटेंशन है, लड़ाई की जड़ है। चलिए अगला है to flog a dead horse. मरे हुए घोड़े को फ्लॉग करना, फ्लॉगिंग मीन्स चाबुक मारना, है ना। तो क्या है, to whip a dead horse, to attempt to do possible, waste one's effort और to take advantage of a weakness. तो क्या होगा इसका कि to flog a dead horse, मतलब कि अगर इसमें से भी देखा कि डेड हॉर्स को फ्लॉग करने से कोई फायदा है, तो क्या है, हमारे जो अटेम्प्ट्स हैं वो वेस्ट हो रहे हैं, बिना मतलब से हम अटेम्प्ट कर रहे हैं उस चीज़ पे जिसका कोई फायदा ही नहीं है। तो यहाँ पे होगा कि वेस्ट वंस एफर्ट्स। चलिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है फेयर वेदर फ्रेंड्स। क्या है फेयर वेदर का मतलब क्या होता है, अच्छा मौसम, तो अच्छे मौसम वाले दोस्त। तो यहाँ पे ऑप्शंस में क्या दिया है, friends who face difficulties calmly, favourable friends, friends who desert you in difficulties या रिलायबल फ्रेंड्स। तो अच्छी वेदर वाले फ्रेंड्स मीन्स जब क्या है सिचुएशन स्मूथ है तब आपके साथ रहते हैं, वैसे नहीं रहते। तो यहाँ पे कौन सा है, यहाँ पे डिफिकल्टीज में नहीं रहते, रिलायबल नहीं है और फेवरेबल भी नहीं है। जो आपको अकेला छोड़ दें डिफिकल्टीज में वो कौन से होते हैं, फेयर वेदर्ड फ्रेंड होते हैं। I hope आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। आज के थर्टी क्वेश्चन आपको कंप्लीटली एक्सप्लेन कर दिए मैंने, आपको समझ आ गए होंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.